Hello friends, आज हम क्लास सिक्स साइंस का चैप्टर फोर का हम एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। Name five object which can be made from wood. ऐसे ऑब्जेक्ट का नाम लिखिए जो कि वुड से बने हैं। तो इसका आंसर होगा, इसका क्या आंसर होगा? इसका आंसर होगा फाइव। हमें फाइव ऑब्जेक्ट की नेम लिखनी है जो कि वुड से बने हैं। तो हम लिख देंगे फर्स्ट टेबल, टेबल, फिर चेयर, स्पून, डोर, बॉक्स। ये सब क्या है? फाइव ऑब्जेक्ट हैं जो कि वुड से बने हैं। तो हम सेकंड क्वेश्चन कर लेते हैं। Select those objects from the following which shine: glass bowl, plastic toys, steel spoon, cotton shirt. Cotton shirt. हमें इसमें से, इसमें से जो भी यहाँ पे ऑब्जेक्ट्स दिए हुए हैं इसमें से ये चेक करना है कि ये अलग करना है कि सिलेक्ट करके कि कौन सा इसमें चमकदार सब चमकदार सब्सटेंस है, कौन सा ऐसा सब्सटेंस ऑब्जेक्ट है जो कि चमकदार है, चमकता है। तो हम इसको कैसे अलग करेंगे? तो चलिए हम इसको अलग कर लेते हैं कि कौन सा ऑब्जेक्ट चमकता है, कौन सा नहीं चमकता। तो हम इसमें देखते हैं कि फर्स्ट है स्टील स्पून और ग्लास बाउल। ग्लास बाउल और स्टील स्पून जो है ये चमकदार होता है, ये साइन करता है। तो ये दो हमारा आंसर हो गया सेकंड का। ठीक है, तो चलिए हम थर्ड कर लेते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, थर्ड क्वेश्चन है match the objects which given below with the material from which they could be made. Remember an object could be made from more than one material and a given material could be used for making many objects. Objects. हमें इसमें से देखना है कि कौन सा, कौन सा ऑब्जेक्ट जो है किस मटेरियल से बना है, ये देखना है, ये मैच कराना है। ठीक है, तो चलिए हम मैच करा लेते हैं कि कौन सा ऑब्जेक्ट है जो कि किस मटेरियल से बना है। बुक जो होता है ये पेपर से बनता है, चेयर वुड से बनता है, और टॉयज किससे बनता है? टॉयज किससे बनता है? ये हम देखेंगे कि टॉयज जो होता है वो glass, wood, paper, leather, plastic, इन सारी चीज़ों से बनता है। टॉयज, टॉयज ग्लास से भी बनता है, टॉयज वुड से भी बनता है, और टॉयज जो होता है वो पेपर से भी बन जाता है। ठीक है, टॉयज जो होता है वो लेदर से भी बनता है और प्लास्टिक से भी बनता है। तो ये सब क्या है, सब टॉयज जो होते हैं ये सबसे बन जाते हैं, बनाए जाते हैं, सारे मटेरियल से बनाए जाते हैं, वुड, पेपर, लेदर, प्लास्टिक। ठीक है, और बुक जो होता है वो ओनली पेपर से बनाया जाता है। और टम्बलर जो होता है वो किससे बनता है? टम्बलर जो होता है वो ग्लास, वुड और प्लास्टिक से, ग्लास, वुड और प्लास्टिक से बनाया जाता है। ठीक है। अब थर्ड चेयर जो होता है वो किससे बनता है? वुड और प्लास्टिक से, लकड़ी की चेयर और प्लास्टिक की चेयर बनाई जाती है। ठीक है। और टॉयज़ का हम पढ़ ही लिए, टॉयज़ जो होता है ये सारी चीज़ों से, सारे मटेरियल से बनाया जाता है। और लास्ट है शूज, शूज लेदर और प्लास्टिक से बनाया जाता है, लेदर से और प्लास्टिक से। ठीक है। तो आप एक कॉलम में ऑब्जेक्ट लिख लीजिएगा और दूसरे कॉलम में सारे मटेरियल के नेम लिख लीजिएगा जिससे ये ऑब्जेक्ट बनाया जाता है। ठीक है, जितना हमें अभी हमने बताया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Fourth question, state whether the statements given below are true और फॉल्स। इसमें हमें देखना है कि कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है और कौन सा फॉल्स है। तो चेक करते हैं। Stone is transparent while glass is opaque. यहाँ पे स्टोन को ट्रांसपेरेंट कह रहे हैं। स्टोन जो होता है वो ट्रांसपेरेंट होता है और ग्लास जो होता है वो क्या होता है? ओपैक होता है। ट्रांसपेरेंट मीन्स होता है पारदर्शी, ओपैक अपारदर्शी। पत्थर से हम इस पार से उस पार नहीं देख सकते हैं, वो ट्रांसपेरेंट नहीं होता है। और ग्लास जो होता है वो, वो क्या होता है? ट्रांसपेरेंट होता है। ये ओपैक यहाँ पे लिखना है। तो ये क्या स्टेटमेंट क्या है? फॉल्स है। A notebook has lustre while eraser does not. क्या है? फॉल्स है। ये स्टेटमेंट क्या है? फॉल्स है। नोटबुक में, नोटबुक में लस्टर, लस्टर मतलब चमकदार होती है, जबकि वो रबड़ इरेजर जो होता है वो नहीं होती है। ये क्या है? फॉल्स है। ये भी क्या है? फॉल्स है। Chalk dissolve in water, chalk जो होता है क्या वो वाटर में डिजॉल्व हो जाता है, घुल जाता है? थर्ड है ना, तो ये क्या है? फॉल्स है। चाक जो होता है वो सैंड से, सैंड की तरह होता है, उसमें सैंड होता है तो वो वाटर में डिजॉल्व नहीं होता है। ये फॉल्स है स्टेटमेंट्स। फोर्थ है a piece of wood floats on water, floats on water, ये क्या है? ट्रू है। ये क्या है? ट्रू है। लकड़ी का कोई भी टुकड़ा लीजिए वो वाटर में फ्लोट करता है, तैरता रहता है, तो ये स्टेटमेंट क्या है? ट्रू है। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नेक्स्ट है sugar does not dissolve in water. Sugar जो होता है वो वाटर में डिजॉल्व नहीं होता है। ये स्टेटमेंट क्या है? फॉल्स है। शुगर चीनी जो होता है वो वाटर में डिजॉल्व हो जाता है, तो ये स्टेटमेंट्स गलत है। Oil mixes with water, oil जो होता है वो वाटर में मिक्स हो जाता है, ये स्टेटमेंट जो है वो फॉल्स है, क्योंकि वाटर जो ऑयल होता है वो डिजॉल्व घुलता नहीं है, किसमें? वाटर में, वो वाटर में घुलता नहीं है, तो ये भी स्टेटमेंट क्या है? फॉल्स है। नेक्स्ट देखते हैं, sand settle down in water. Sand जो होता है वो क्या वाटर के, वाटर में उसको अगर हम डिजॉल्व घोलें, वाटर में डाल दें सैंड को, बालू को, तो क्या वो नीचे बैठ जाता है? क्या सैंड जो होता है वो नीचे बैठ जाता है? यस, राइट, ये क्वेश्चन, ये स्टेटमेंट जो है ये ट्रू है। Vinegar dissolve in water, vinegar जो होता है सिरका, वो क्या वाटर में डिजॉल्व हो जाता है? यहाँ पे ये कह रहे हैं कि जो सिरका होता है वो वाटर में डिजॉल्व हो जाता है, तो ये स्टेटमेंट क्या है? ट्रू है, ये स्टेटमेंट भी ट्रू है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Given below are the name of the some objects and material. Water, basketball, orange, sugar, globe, apple and earthen pitcher. Group them as round shaped and other shapes, eatables and non eatables. कौन सा इसमें राउंड शेप है या और कौन सा अदर शेप का है, बी में कौन सा खाया जाता है और कौन सा नहीं खाया जाता है। तीन सारे जो यहाँ पे ऑब्जेक्ट्स और मटेरियल दिए हुए हैं उनको हमें चूज करके लिखना है, ठीक है। चलिए हम बता देते हैं आपको। तो इसमें हम सिलेक्ट करते हैं कौन सा राउंड शेप है, कौन सा अदर शेप का है, कौन सा ईटेबल है और कौन सा नॉन ईटेबल है। इसमें हमें चार चीज़ें देखनी है, round shape, other shape, eatable और नॉन ईटेबल। तो इन सारे ऑब्जेक्ट्स और मटेरियल में से हमें सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो चलिए कर लेते हैं। वाटर, इसमें हम देख लेते हैं पहले कौन सा ऑब्जेक्ट, कौन सा मटेरियल जो होता है, कौन सा ऑब्जेक्ट वो राउंड शेप का है। तो राउंड शेप का ये बास्केटबॉल राउंड शेप का होता है, ऑरेंज राउंड शेप का होता है, ग्लोब भी राउंड शेप का होता है और अर्थिन पॉट भी क्या होता है, राउंड शेप का होता है। ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, राउंड शेप की होती हैं। तो चलिए हम देख लेते हैं अदर शेप का कौन सा होता है। अदर शेप्स उसका आकार और अलग होता है किसका, देख लेते हैं। तो इसमें एप्पल जो होता है ये अदर शेप का होता है, ये राउंड शेप का नहीं होता है, गोला गोलाकार नहीं होता है, ठीक है, हो गया। अब चलिए पढ़ते हैं, देखते हैं बी, बी में कौन सा ईटेबल है और कौन सा नॉन ईटेबल, ये सिलेक्ट करना है। तो ईटेबल में water, orange, sugar, sugar, apple, ये सब क्या है? ईटेबल हैं, खाए जाते हैं, ठीक है। अब देख लेते हैं कि कौन सा नॉन ईटेबल है और बचा हुआ जो है वो नॉन ईटेबल है। जैसे अर्थन पिचर, बास्केटबॉल, ये सब क्या है? नॉन ईटेबल हैं। ये दोनों नॉन ईटेबल हैं और बाकी सब ईटेबल हैं, खाए जाते हैं। और बास्केटबॉल और अर्थन पिचर जो होते हैं ये खाए नहीं जाते हैं, ठीक है। हमारा फिफ्थ क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। हम चलते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन पे। सिक्स्थ क्वेश्चन है list all items known to you that float on water, check the check and see if they will float on an oil और केरोसिन। ऑयल और केरोसिन्स। जल में फ्लोट करने वाले, तैरने वाले उन ऑब्जेक्ट्स को आप जानते होंगे, उनकी एक टेबल बनाइए और उसको चेक करिए और देखिए कि क्या वे ऑयल या मिट्टी में, मिट्टी के तेल में तैरते हैं, फ्लोट करते हैं। आप एक लिस्ट बनाइए। तो चलिए हम ये पढ़ लेते हैं, क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं सिक्स्थ का। तो हम, हमें एक कॉपी में अपनी नोटबुक में जिसमें हम नोट कर रहे हैं एक्सरसाइज को, उसमें एक लिस्ट बनानी है, टेबल बनाना है। तो हम टेबल बनाएंगे, उसमें लिखेंगे कि कौन सा ऐसा कौन सा ऑब्जेक्ट है जो कि वाटर में, और कौन सा ऑब्जेक्ट है, कौन सा ऑयल है, वो सब जो है वाटर में फ्लोट करता है। तो हम लिख लेंगे, फर्स्ट होगा जैसे कि प्लास्टिक बाल। प्लास्टिक बाल जो होता है वो वाटर में फ्लोट करेगा, तैरेगा। बलून हुआ वो भी वाटर में तैरेगा। और फेदर हुआ, पंख हुआ, वो भी वाटर में फ्लोट करेगा। मैच स्टिक हुआ, ठीक है, मैच स्टिक वो भी क्या हुआ, वाटर में फ्लोट करेगा। वुड, वुड भी, लकड़ी भी वाटर में फ्लोट करता है, तैरता है। ऐसे थर्माकोल होता है वो भी वाटर में तैरता रहता है। और केन हुआ वो भी वाटर में तैरेगा। बोट हुआ, नाव, वो भी वाटर में फ्लोट करता है। हेयर, हमारे हेयर जो हैं, बाल, वो भी जो होते हैं वो भी वाटर में फ्लोट करते हैं। They are also float on oil और केरोसिन। ये सब जो हैं वाटर में और केरोसिन में और, और अदर ऑयल में भी ये सब क्या करते हैं, फ्लोट करते हैं, जिसके हम अभी नेम बोले हैं, ठीक है। चलिए हम सेवेंथ क्वेश्चन कर लेते हैं। अभी हम सारे क्वेश्चन के आंसर आपको दिखाएंगे, आप उसको नोट कर लीजिएगा। पहले हम समझ लेते हैं क्वेश्चन को। सेवेंथ क्वेश्चन है find the odd one out from the followings. इसमें देखना है कि कौन सा ऑड है। इसमें से ऐसे ग्रुप को देखना है कि जो कि ऑड है, मैच ना कर रहा हो। तो देख लेते हैं कि कौन सा ग्रुप है जो कि ऑड है। ए देख लेते हैं, chair, bed, table, baby, cupboard.
कप बोर्ड, इसमें कौन सा ऐसा वर्ड है जो कि ऑड लग रहा है? चेयर, ये भी वुड का बनता है, बेड भी वुड का बनता है, टेबल भी वुड, वुड का बनता है, ये कपबोर्ड भी वुड का बनाया जाता है। तो इसमें एक वर्ड ऐसा है जो कि ऑड लग रहा है। ये बेबी, बच्चा बीच में कहाँ से आ गया? ये सब, ये बेबी क्या है? ऑड है, तो इसका हो जाएगा बेबी, हम लिख लेंगे इसके सामने बेबी, ये ऑड है। और नेक्स्ट देखते हैं बी, बी में rose, jasmine, boat, marigold, lotus, इसमें भी तो सारे फ्लावर्स हैं, लेकिन ये बीच में बोट कहाँ से आ गया? ये बोट नाव कहाँ से आ गया? तो इसमें क्या होगा? बोट, बोट क्या है? ऑड है। इसमें बेबी ऑड था, इसमें बोट ऑड हो गया। नेक्स्ट देखते हैं aluminium, iron, copper, silver, sand, इसमें सारे तो मेटल्स हैं, लेकिन ये सैंड कहाँ से आ गया? बालू कहाँ से आ गया बीच में? तो इसमें कौन सा ऑड है? सैंड। शुगर, नेक्स्ट देखते हैं D, sugar, salt, sand, copper, sulphate, इसमें कौन सा ऑड है? इसमें शुगर, साल्ट, कॉपर, सल्फेट, ये सब तो साल्ट हैं, शुगर, ये सब क्या है? ये तो ऑड नहीं लग रहा है, लेकिन ये बीच में सैंड जो है ये ऑड लग रहा है। ये बीच में सैंड कहाँ से आ गई? ये इसमें भी सैंड ऑड है, ठीक है। तो thank you, हमने सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर लिए। तो हम चलिए आपको दिखा देते हैं इसके क्वेश्चन आंसर के इसके सोल्यूशन दिखा देते हैं, तो आप उसको नोट कर लीजिएगा जो अभी हम बोले हैं उसके सोल्यूशन को। ये आपके आंसर हैं, ये आपके आंसर हैं, इसको आप नोट कर लीजिएगा पॉज करके। फोर्थ क्वेश्चन है, फिफ्थ क्वेश्चन देख लीजिए। ये फिफ्थ क्वेश्चन के आंसर हैं, ये फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर है, ये सिक्स्थ है, फिर सेवन्थ है, सिक्स्थ सेवन्थ, ठीक है। Thank you.